सो, अभी हमें क्या करना था, कस्टमर से रिलेशन build करना था। बहुत सारे हमारे जो टीम के लीडर हैं उनको यही नहीं समझ में आ रहा कि काम करना क्या है। आपको सबसे पहले कस्टमर के साथ रिलेशन build करना है। अभी अभी ये मेरी चैटिंग है। मैंने एक क्लाइंट को एक जस्ट सिंपली सा मैसेज किया कि डियर जितेंद्र, मैं विश्वास गुप्ता बात कर रहा हूँ मैक्स बूपा से, जिसका नाम अभी नीवा बूपा हो चुका है। आपका मेडिकल पॉलिसी से रिलेटेड कोई दिक्कत हो तो प्लीज़ कॉल कीजिए मुझे। तो इन्होंने उनका रिप्लाई आया, already I issue cheque and given to my agent. मैं ऑलरेडी चेक इशू कर चुका हूँ और अपने एजेंट को दे चुका हूँ। फिर मैंने उसको मैसेज का रिवर्ट किया, ऑल राइट सर, ठीक है, ऑल राइट सर। उन्होंने पूछा मेरे से, मेरा नाम पूछा, तो मैंने उनको अपना नाम बता, बता दिया। उसके बाद उन्होंने ओके लिखा। ओके लिखने के बाद मैंने उनको रिवर्ट किया, मेडिकल पॉलिसी से रिलेटेड कोई इशू हो तो सर प्लीज़ कॉल कीजिए। उन्होंने कहा कि मेरा एजेंट परफेक्टली हैंडल करता है सारी चीज़ें। फिर मैंने उसको उसके प्लान की थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दी, you have a family first plan, आपका प्रीमियम इतना है और आपके प्लान का नाम फैमिली फर्स्ट प्लान है। उन्होंने कहा यस। फिर उन्होंने मुझसे क्वेश्चन पूछा, क्या आप एजेंट हो और आप किसी वर्किंग, क्या आप एजेंट हो या आप कंपनी में वर्किंग हो। सो मैंने उनको कहा कि कंपनी। तो उन्होंने कहा ओके। सो फिर मैंने उनको कहा कि आप अपने प्लान को अपग्रेड करवा सकते हैं। अपग्रेड मतलब समझ रहे हैं, मैं यहाँ पर एक सेल्स पिचिंग लाना चाह रहा हूँ, सेल्स पिचिंग लाना चाह रहा हूँ, क्योंकि उसका ऑलरेडी प्लान चल रहा है, वो अपने प्लान को ले चुका है। आप कोई मोबाइल लेने जा रहे हो तो आपने मोबाइल ले लिया है, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपने ये मोबाइल बेकार लिया है सर, इसको चेंज कर दो, मैं आपको दूसरा मोबाइल दे देता हूँ। मैं उसके पहले रिलेशन build करना चाह रहा हूँ। मैंने उसको कहा कि ये मोबाइल आपने ले लिया है सर, ठीक है, इसके ऊपर आप टेम्पर्ड लगवा सकते हैं या इसका कवर ले सकते हैं। तो मैंने उसको यहाँ पे पिन किया है कि अपग्रेड, आप अपने प्लान को अपग्रेड करवा लीजिए। फिर उसने मुझे रिवर्ट क्या किया, मेरा एक क्लेम पेंडिंग है, यानी उसने कहा मेरे से मेरा एक क्लेम पेंडिंग है, यानी जो वो मोबाइल लेकर आया है वो कह रहा है कि मैंने एक पहले भी मोबाइल लिया था बट उसमें थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी। मैं आपको एज अ मोबाइल के अकॉर्डिंग एग्जांपल देके समझा रहा हूँ। सो बस मैं यहाँ से अपने रिलेशन को build कर सकता हूँ। सो you, उन्होंने कहा you can upgrade in the same amount no problem. मतलब उनका कहने का मतलब ये है कि मेरा एक क्लेम पेंडिंग है, अगर आप उसको रिजॉल्व करवा दोगे तो उसका जो भी क्लेम अमाउंट आएगा उससे आप अपग्रेड कर सकते हो। यानी उनका जो भी क्लेम अमाउंट पेंडिंग है उसका जो भी आ, पैसा आएगा, अगर आप उस पैसे से मेरे को अपग्रेड, मेरा प्लान अपग्रेड करते हो तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर मैंने उनको प्लान डिटेल भेजी। फिर मैंने तब भी उसके बाद मैंने क्या करा, मैं सीधा आ, अपने प्रोडक्ट पे नहीं आया कि सर आप मुझे एज बताइए मैं आपको ये बता देता हूँ। मैंने कहा कि क्लेम अमाउंट, मुझे, मैंने उनसे कहा कि सर आपका कौन जो क्लेम पेंडिंग है उसका क्लेम अमाउंट कितना है।
उसने मुझे तुरंत मैसेज किया कि सात हज़ार सात सौ इकहत्तर रुपये rupee has been transfer to your bank account इक्कीस एक दो हज़ार बाईस, please allow two three days. मतलब उसका क्लेम अप्रूव हो चुका है और अभी तक पैसा आया नहीं है। तो ये तो बहुत ज़रा सी क्वेरी है कि कस्टमर केयर ने उनका क्लेम अप्रूव भी कर दिया है और उनका पैसा नहीं आया है। तो मैं कस्टमर केयर से बात करके पूछ लूँगा क्या दिक्कत है और उनका पैसा उनको रिफ़ंड कराऊँगा। उन्होंने फिर मुझे रिप्लाई किया है कि ये मैसेज मुझे आ चुका है, बट इसका जो क्लेम अमाउंट है वो मुझे अभी तक मिला नहीं है। मे बी हो सकता है इन्होंने बैंक डिटेल ना दी हो, इस वजह से ना आया हो, है ना। फिर उसके बाद मैंने इनको लिखा है कि ऑल राइट सर, मैं अभी एक मेल शूट करता हूँ अपने बैक एंड टीम को और मैं पर्सनली अपडेट देता हूँ आपको। सो, इन्होंने कहा so many days for small amount, मतलब ये कह रहे हैं कि बहुत दिन हो गए और ये छोटा सा अमाउंट है, मुझे अभी तक नहीं आया है। मैंने कहा I agree sir, because our organisation name has been change, मेरे ऑर्गेनाइजेशन का नाम चेंज हो चुका है और ये अभी नीवा बूपा में है और कोविड की वजह से बहुत सारे एम्प्लॉय वर्क फ्रॉम होम काम कर रहे हैं, बट मैं पर्सनली आपके केस को लुकअप करूँगा। फिर उन्होंने मुझे रिप्लाई किया in this period you have to settle the claim in twenty four hours. मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि आपके अकॉर्डिंग जो आपका टैट है वो 24 घंटे के अंदर आप क्लेम सेटल करने के लिए आपने कमिट किया हुआ है। सो मैंने कहा है कि सर कभी भी जो कस्टमर जो बोले उसकी बात को डिनाई नहीं करना है। अगर आप उसकी बात को डिनाई करेंगे तो फिर आप आर्गूमेंट में आ जाएंगे। तो जस्ट कस्टमर जो कह रहा है उसको ठीक है सुनिए, आपको जो रिवर्ट देना है वो ऐसा रिवर्ट देना है कि ना नहीं होनी चाहिए। मैंने कहा उनसे सर कैशलेस तो हम तीस मिनट के अंदर रिजॉल्व करते हैं, अगर कैशलेस कभी आप अप्लाई करते हैं हॉस्पिटल में तो हम थर्टी मिनट के अंदर इसको सेटल करते हैं। उन्होंने कहा but you are not paying the hospital can since eighteen October to hospital, so many deposit is with them. वो ये कहना चाह रहे हैं कि मेरा मेरा क्लेम तो एटीन अक्टूबर का है बट अभी तक मुझे अमाउंट नहीं मिला है। फिर मैंने उनको कहा कि सर मैं रिन्यूअल टीम डिपार्टमेंट से हूँ और सेल्स डिपार्टमेंट से हूँ। तो उन्होंने कहा कि check my history with company, अपनी कंपनी से मेरी हिस्ट्री चेक करवाइए। मैंने कहा कि सर मैं पर्सनली लुकअप कर रहा हूँ, यहाँ से मैं बार बार क्लाइंट से रिलेशन build करना चाह रहा हूँ। उन्होंने कहा thank you. उन्होंने कहा सेकंड सर्जरी सिक्सटीन नवंबर को हुई थी, ठीक है। When you are asking for amount client will client will ask you the claim hospital issue. वो कह रहे हैं कि आप मेरे से मेरा क्लेम का अमाउंट पूछ रहे हो और यहाँ पे क्लाइंट आपसे आ, अपने क्लेम के बारे में जानना चाह रहा है। वो मेरे से कह रहे हैं कि आपको मेरे क्लेम की डिटेल ही नहीं पता है। फिर मैंने उनको कहा sir due to Work from home we have limited rights मैं, हम अभी वर्क फ्रॉम होम काम कर रहे हैं और हमारे पास लिमिटेड राइट्स हैं। And I am sales and renewal department sir मैं सेल्स और रिन्यूअल डिपार्टमेंट से हूँ। उन्होंने कहा ओके ओके फिर मैंने कहा कि सर क्लेम रिलेटेड जो पार्ट होता है वो बैक ऑफिस का होता है, यानी क्लेम अगर आपका कभी क्लेम आता है तो क्लेम से के रिगार्डिंग जो पार्ट होता है वो किसका होता है, बैक ऑफिस का होता है। बैक ऑफिस मतलब जो पीछे काम कर रहे होते हैं, ऑफिस में, ऑफिस के अंदर जो काम कर रहे होते हैं उन लोगों का होता है। एक होता है सेल्स टीम। अगर आप किसी अगर आप किसी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे का काम कर रहे हैं, शॉप पे काम कर रहे हैं, तो आप टेलीविज़न चला के दिखा के उनके बारे में बता के कस्टमर को टेलीविज़न सेल कर सकते हैं। ले आप कहाँ पर खड़े हैं? आप टेलीविज़न के शोरूम में खड़े हैं और वहाँ पे आप चीज़ों को कस्टमर के सामने बता के उस उसको चीज़ें टीवी कोई टीवी सेल कर रहे हैं। लेकिन अगर वो टीवी बेकार हो जाएगी तो वो टीवी उसको कहाँ दिखानी पड़ेगी? अगर सैमसंग से ले रहा है तो सैमसंग के कस्टमर केयर में। तो अगर आप शोरूम में खड़े हैं तो आपको कस्टमर केयर का जो बैक ऑफिस है जहाँ पे टीवी रिपेयर होगी वहाँ की नॉलेज नहीं है, क्योंकि आपको उस चीज़ की नॉलेज ही नहीं है ना। आपका काम है टीवी के फीचर्स बताना और क्ले और टीवी को सेल करना, तो आप बस टीवी सेल कर रहे हैं। तो मैं भी उसको यही बताना चाह रहा हूँ कि सर मैं बैक एंड टीम से नहीं हूँ, मैं टीवी रिपेयर करने वाला नहीं हूँ, मैं टीवी सेल करने वाला हूँ। तो उन्होंने कहा ओके thank you, उनको समझ में आ गया, thank you. तो फिर वो कह रहे हैं check my claim hospital issue, check my claim and hospital issue, कि मेरे जो भी क्लेम है उनको एक बार चेक कर लीजिए और हॉस्पिटल के जो भी मेरे बिल वगैरह हैं उन सभी चीज़ों को आप एक बार चेक कर लीजिए। मैंने कहा ओके सर। सो मैंने अभी यहाँ पर ओवरऑल पूरी चैटिंग में बस क्लेम को क्या किया है, मैंने यहाँ पे कोई ऐसी फीलिंग नहीं लेकर आया हूँ कि मैं अपना प्रोडक्ट सेल करना चाह रहा हूँ। मैं बस यही फीलिंग बार बार दिला रहा हूँ उनको कि सर मैं बैक ऑफिस से नहीं हूँ, मैं सेल सेल्स डिपार्टमेंट से हूँ और मैं आप आपकी मदद करना चाहता हूँ। ये क्लाइंट से क्या होता है, रिलेशन build करना होता है। और ये मैसेज मैंने इनको अभी किया है, कितने बज के, ग्यारह बज के छियालीस मिनट पे, और इनका तुरंत रिप्लाई भी आने लगा है। ये चेक दे चुके हैं, ये चेक अभी एक दो दिन पहले ही इन्होंने चेक दिया है। आप लोगों को लीड जैसे ही दी जाती है, सात लीड आठ लीड लीड उस पर तुरंत काम करा करो। तुरंत आप काम नहीं करोगे तो वही चीज़ क्लाइंट तुरंत दे देगा। मे बी अगर अभी मैं थोड़ी देर में क्लेम डिपार्टमेंट से बात करके इनके केस के बारे में पूछूंगा कि क्या हुआ है, इनका केस अभी तक अप्रूव क्यों नहीं हुआ है।
तो यही चीज़ आप पूछेंगे तो आपको नॉलेज भी मिलेगी कि कैसे क्लेम सेटल करवाया जाता है। एक बार आपने क्लाइंट का सर्विस, क्लाइंट को सर्विस दे दी ना, आपको मेहनत करनी ही नहीं पड़ेगी। वहाँ पे आप प्राउड करके अपना जो प्रोडक्ट है वो सेल कर पाएँगे। लेकिन अगर आप ये सोचेंगे नहीं मेरा प्रोडक्ट ले लो, मेरा प्रोडक्ट ले लो, तो पता है क्लाइंट आपको कैसी नज़रों से देखेगा? लालची वाली नज़रों से देखेगा कि ये तो यार मेरे से पीछे पड़ा हुआ है, ये मुझसे, ये मुझे अपना प्रोडक्ट बेचना चाह रहा है। नहीं, आपको बेचने की नीयत से काम नहीं करना है। आप जब उसको हेल्प करोगे, उसकी सपोर्ट करोगे, तो क्लाइंट सामने से खुद आके कहेगा कि विश्वास जी आप ही मुझे प्रोडक्ट दो, मैं इधर उधर से नहीं लूँगा। वो खुद कॉल करके मेरे से बात करेगा कि हाँ मुझे ये वाला प्रोडक्ट चाहिए, अच्छा अगर इसमें कुछ हो सकता है क्या। तो इस चीज़ को समझो कि यहाँ पे जो कुछ भी है बस अभी क्लाइंट से आपको रिलेशन build करना है, ना कि प्रोडक्ट सेल करना है। क्लाइंट से रिलेशन build कीजिए, जितना रिलेशन build करेंगे उससे अच्छे से बात करेंगे, जी जी करके बात करेंगे, क्लाइंट उतना ही आपसे इम्प्रेस होगा।